मैं किराय आप सभी का अपने यूटूब चैनल मैथ स्वित एके राय पर स्वागत करता हूँ दोस्तो आज हम लोग एक नया सिल्सिला प्रगम्द करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा दिमांड था बच्चों का पिसर आप किरन का जो 900 प्लस बुक प्रिभियस यर है उसे सल्व करें सबसे पहले आप एड़्भान समेथ को सल्व करें उसके बाद अर्थमेटिक सल्व करें तो इन सारे जो टॉपिक्स हैं आपको किरन 900 प्लस बुक में वो सारे कोर्षंस हम सल्व करेंगे परते एक टॉपिक का तो आज हम जिस टॉपिक को स्टार्ट करने वाले हैं वो मेरा टॉपिक है एलजेब्रा क्या है एलजेब्रा तो एलजेब्रा के हम एक एक कोस्टन को आज बहुत ही संदार तरीके से सल्व करूँगा पहले उसे डिस्क्रिप्ट्रिप मेथड से लंबे तरीके से जेनरल मेथड से सल्व करूँगा फिर उसके बाद उसे सौट करूँगा और आपको बताऊँगा कि एक्जाम हॉल में जब यह कोस्टन आएंगे तो आपकी इस तरह से अप्रोच लें ताकि यह बहुत ही जल्द सल्व हो जाए तो चलिए एक एक करके हम लोग कोस्टन लेते हैं और आगे की ओर बढ़ते हैं तो चलिए देखते हैं हमारा पहला कोस्टन क्या है हमारा पहला कोस्टन कह रहा है द प्लस y by 7 equal to x into y y क्या 4 ये दे रखा है और आपसे पूछा जा रहा है कि हमीं बता दिजिए कि x y का value क्या होगा ये आपसे पूछा जा रहा है अब अराम से इस question को पहले सोचते हैं कि हम इसे कैसे exam hall में पहचानेंगे कैसे इसे बनाने का प्रयास करेंगे तो सबसे पहले हम method first का बात करेंगे पहले हम इसे long method से solve करते हैं ताकि जो बच्चे कमजोर हो उन्हें भी समझ में आ जाए जो बच्चे तेज हैं उन्हें तो समझ में आहे रहेगी तो देखिए अगर ऐसा कभी भी आपके exam में paper में question आता है तो आपको पता होना चाहिए कि ये term ये term और ये term ये term ये तीनों तर्म आपस में क्या है भाई equal है तो जब तीनों तर्म आपस में equal है तो हम इसके बारे इसके बराबर हम कोई constant की मान सकते हैं बोले हैं मान सकते हैं कि नहीं मान सकते हैं तो यह math का rule है हम बिलकुल मान सकते हैं अब ध्यान देंगे जब इसके बड़ता में कुछ नहीं है तो हम भोल सकते हैं कि इसके बड़ता में क्या है वाई एक है तो हम लिख सकते हैं कि x-y बड़ता 1 equal to k तो यहां से मेरा value निकल जा तो हम बोल सकते हैं कि X पलस Y इक्वल टू क्या हो जाएगा 7 की उसी प्रकार से हम फिर बोल सकते हैं कि X बटा Y इक्वल टू ये दी 4 है X बटा 4 इक्वल टू की है तो आप X Y बराबर क्या बोल सकते हैं 4 की बोल सकते हैं बोले ये बात सही है कि नहीं है तो ये हमने यहां से भैलू निकाल लिया अब रहा बात है कि हमें xy का भैलू निकाला है और xy का भैलू 4 की दे रखा है तो 4 की जब भी दे रखा है तो हमें की का भैलू पता होना चाहिए अगर हम एक key का value पता नहीं चलेगा तो हम इस question को solve नहीं कर पाएंगे तो ध्यान देंगे अब हम एक format लेते एक formula सायद आप लोग जानते ही होंगे उसे हम एक बार लिखते हो formula क्या है गई तो x plus y का whole square equal to क्या होगा तो x plus y का whole square equal to होता है x minus y का whole square x minus y का whole square plus 4xy क्या होता है x plus y का whole square equal to x minus y का whole square plus 4xy अब बोलिए x plus y का value कितना दे रखा है तो x plus y का value आपका है 7k तो अगर हम 7k का square करेंगे तो मेरा आ जाएगा 49k square उसी प्रकार x minus y का value क्या दे रखा है कि इसका हम square करेंगे तो मेरा क्या आ जाएगा k square plus x y का value क्या दे रखा है तो 4k तो 4k into 4 बोलो क्या हो जाएगा भई तो 6k के आपका हो जाएगा क्या हो जाएगा 6k अब ध्यान देंगे ये इधर से जब इधर आएगा तो 49 में से k square घटेगा तो 48k square equal to आपका क्या आ जाएगा 16k आ जाएगा और यहां से ये cancel करेंगे तो आपका k बार में जाएगा और 16 से ये 3 बार में जाएगा तो अगर k का बात करें तो मेरा result आ गया 1 by 3 k का value क्या आ गया तो 1 by 3 आ गया तो अगर हमें x y निकालना है तो हमारे पास x y का value क्या है तो हमारे पास x y का जो value है वो है 4k तो 4 into k का value 1 by 3 तो मेरा answer आ जाएगा 4 by 3 4 by 3 इस प्रसंद का सही answer होगा अर्थात मेरा option number पहला जो है वो सही उतर होगा तो ये रहा इस question का long method अब हम इस question को solve करने वाले हैं short method से तो चलिए इसका short method देखते हैं अब हम इसी question को method 2 से solve करते हैं देखिए पिछले वाले method में हमने question तो solve किया लेकिन हुआ क्या कि इतना समय लग गया कि हम उतना समय exam hall में नहीं दे पाएंगे तो उतना समय अगर exam hall में हम नहीं देंगे तो मेरी भाई उसे sort हम करेंगे कैसे तो इस बात को जानना है तो चलिए इस बात को जानने के लिए हम ध्यान देते हैं और question को जल्दी sort करते हैं चलिए आईए sort करके देखिए अच्छा एक बात बताईए अगर इसके बटा में एक हैं और हम ratio में लिखना चाहें तो आपको इतना तो पता होगा कि यदि हम x minus y ratio x plus y ratio x y बोलना चाहें तो बोल सकते हैं कि x minus y का value 1 x plus y तो 7 और x y तो क्या होगे आपका 4 यह आपका ratio आया ratio में value आया x minus y का 1 x plus y का 7 और x y का value 4 अब यही से question हम solve करेंगे ध्यान दीजेगा देखिए आपको पता होगा proportion के नियम में कि जब हम 3 term दिया है तो भी हम 2 ही term लेंगे अर्ठात आप इतना बात जानते होंगे कि a is to b समान उपात c is to d यदी होता है तो हम दूर का गुना दूर से और नजदीक का गुना नजदीक से करते हैं तो मेरा result ad equal to bc आता है क्या आता है भई ad equal to bc आता है तो हम direct यहीं काम यहाँ पर भी करेंगे यह मेरा दो तर्म यह मेरा दो तर्म तो ये दूर का गुना दूर से और नजदीक का गुना किसे कर लेंगे नजदीक से तो अब एक बात बताईए यहां से जब आप रिजल्ट लेने जाएंगे या और भी तरीके से सोच सकते हैं देखिए आप डाइरेक्ट बोली कि X-Y का वहलू 1 और X-Y का वहलू 7 इसी से आप बना लेजे गुना मत करें तो X-Y का वहलू 1 हो गया और X-Y का वहलू यह दी 7 हो गया तो इसे सल्व करेंगे तो जोड़ेंगे तो जब जोडेंगे एक बार तो x निकल जाएगा बोलो x का value क्या होगा तो 7 पलस 1 बाई 2 इकोल टू क्या हो जागा 4 हो जाएगा अगर y का value बोला जाए तो 7 माईनस 1 भटा 2 अर्था क्या हो जागा 3 हो जागा क्या जागा 3 हो जागा 4 गुने 3 कितना हो रहा है 12 लेकिन यहाँ पर क्या दे रखा है 4 तो आप बोल सकते हैं कि 12 unit का value कितना है भाई 4 तो 1 unit का value क्या होगा तो 4 बटा 12 अर्था 1 बटा 3 और ratio में मेरा xy का value कितना unit है तो xy का value मेरा 4 unit है तो जब 1 unit का value 1 बटा 3 है तो 4 unit का value 4 into 1 by 3 अर्था 4 by 3 होगा अब फिर एक बार जल्दी से देख ले इस question को हम fast करके दिखा देते हैं कभी भी ये paper में question आगा यहीं से solve करिएगा x minus y का value 1 और x plus y का value 7 तो x plus y का value जब 7 है और x minus y का value 1 है तो x का value क्या होगा दोनों को जोड कर आधा तो 7 और एक 8 8 का आधा बोली क्या होगा 4 तो x का value होगा 4 y का value घटा करके आधा तो 7 में इस 1 गया 6 6 का आधा कितना होगा 3 तो x का value 4 y का value 3 तो x y का value कितना 12 x y का value 12 लेकिं रेशियों में एक स्वाई का वैलू कितना दे रखा है फोर तो बारह игр in case of लेशर के लिए पेलू 4 बचाइब पर्टा यह परोच लगाएंगे तो यह अमयरा मेरा पहला कोश्चन अब चलिए कआ हैं हम दूसरे question को हमारा दूसरा question क्या है थोड़ा इस पर गौर करेंगे देखिए दो number question मेरा क्या कह रहा है आराम से समझेंगे कह रहा है कि e square equal to क्या है भाई 2 है यह दी रखा है तो आप से पूछा जारा e plus 1 is equal to 1 अब आप थोड़ा सा एक बात हमें बताईए अगर कोई आप से पूछा कि e square equal to 2 है और e plus 1 का value निकालना है तो आप क्या करेंगे सिधा बोलेंगे कि भाई मेरे e का value root 2 होगा और root 2 plus 1 इसका answer होगा लेकिन ऐसा option में नहीं दिया है अगर इतना easy question होता तो आप से पूछता ही नहीं आप option क्या दे रखा है उसको थोड़ा देखा जाए तो आपका जो first option है वो क्या है वाई तो first option कर रहा है a minus 1 second option क्या कर रहा है तो second option कर रहा है आपका कि 2 by E-1 3rd option क्या कर रहा है तो 3rd option कर रहा है कि E plus 1 और बटा में 3 minus 2A और 4th option क्या कर रहा है कि 4th option कर रहा है कि E minus 1 बटा में 3 minus 2A E minus 1 बटा में 3 minus 2A यह 4 options है अब इतना तो clear है कि यह question कभी भी exam में आएगा तो बिना option का ये बनने वाला नहीं है, ये बात माइन में state कर देज़ें, अब देखिए हमें निकालना क्या है, हम डाइरेक्ट यहां से सब करते हैं, अगर मेरे पास e square का value 2 है, तो मेरा e का value क्या होगा, पर ये root 2 होगा, और अगर e plus 1 निकालना हो, तो root 2 plus क्या होगा, 1 होगा कि ये root 2 minus 1 होने वाला है, और मुझे तो answer root 2 plus 1 लाना है, इसका मतलब ये सही उतर नहीं हो सकता, अब बात करी, यहां पर आते हैं, तो ये तो 2 है, और नीची आपका क्या होगा, root 2 minus 1 होगा, आप rationalize भी करेंगे, तो उपर चला जाएगा, root 2 plus 1, विसे इस कुछ मिलने वाला नहीं है, इसका मतलब ये भी इसका उतर नहीं हो, अब आगे बढ़ते हैं, यहां पर देखते हैं, तो यहां पर e plus 1 करेंगे, तो root 2 plus 1 होगा, और बटा में क्या है, 3 minus 2 root 2, अब आप माइन में ये रखेंगे, e का भेलू चुकी root 2 था, इसलिए 2 root 2 होगा, अब देखिए हमे तो इतना ही लाना है, हमें तो root 2 plus 1 लाना है, इसका मतलब इसका value 1 होना चाहिए, और ये कभी 1 होगा नहीं, इसका मतलब ये भी इसका answer नहीं होगा, तो जब ये भी इसका answer नहीं होगा, तो ये answer कौन होगा, ये, exam hall में आप इस तरीके से question को solve करेंगे, लेकित अब रही बा एक value क्या है, तो root 2, तो root 2 minus 1, यहाँ पर आजिए, तो 3 minus 2 root क्या होगी है, 2, अब आपको rationalization आता होगा, तो इसे rationalize कर लीजिए, ये होगिया, root 2 minus 1, और sin बदल के उपर नीचे गुना होगा, तो 3 plus 2 root 2 होगा, और बटा में आपका 3 minus 2 root 2, और into आपका हो जागा 3 plus 2 root 2, लेकि देखिए, ऐसे आप exam hall में नहीं करिए, आप हमेशा mind में क्या रखिएगा, कि नीचे हमेशा वरगू का अंतर होता है, दोनों तर्म के square का difference होता है, 3 का square क्या होगा, 9, और 2 root 2 का square क्या होगा, 8, 9 में से 8 जाएगा, नीचे 1 होगा, आप जुत मुत के इतना कुछ कर रहे हैं ये आगे से नहीं करिएगा, आप सीधा बोलिए, 3 का square 9 और 2 का square 8, तो ये नीचे हमेशा आपका 1 होगा, इसे लिखिए, न लिखिए, कोई फ़र्क पढ़ने वाला नहीं है, अब आप गुना करिए, तो इसे गुना करेंगे, तो क्या होगा, 3 root 2 हो जाएगा, अब इसको उ और 4 में से 3 जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, अर्था तो root 2 प्लस 1 इसका result आएगा, लेकिन exam hall में ये सल्ब नहीं करना है, 4 option में जब 3 option हमने eliminate कर दिया, तो 4 option ही answer होगा, ये clear है, अब वहाँ पर किसी को साबित हमें थोड़े करना है, कि नहीं हमको आता है, हम root 2 प्लस 1 अगर ऐसा आप करते हैं, तो ये घलत काम कर रहे हैं, आप एक जाम hall में answer बारेंगे, 4 number आपका answer होगा, clear है, चलिए फिर देखते हैं, अगला question, हमारा तीसरा question क्या कह रहा है, चलिए देखते हैं उसको, मेरा तीसरा question कह रहा है, अराम से पढ़ेंगे question को, कि x y square minus 1 की प्रत प्रति लोमता परिवर्तित होता है, प्रति लोमता का English होता inversely proportional, अर्थात उल्टा परिवर्तित हो रहा है, इसका मतलब यह हुआ, कि x जो है, वो inversely proportional है, y square minus 1 का, अब कह रहा है, कि y बराबर 10 की इस्तिती में उसका मान 24 है, अर्थात y का value जब 10 है, तो उसका मान मतलब किसक इसका मान, x का मान कितना है, 24 है, यह first condition है, second condition में क्या दे रखा है, कि यदि y का value 5 है, तो बोलिए उस condition में x का value क्या होगा, चलिए अब अराम से इसे सल्व करते हैं, धिहान देंगे, आपको यह बात तो पता होगा, कि जब यह इधर आएगा, तो x गुने y square minus 1 हो जाएगा और इस proportion की symbol को हटाएगे, तो बराबर आएगा और एक constant क्या आएगा, कि आएगा, हम यह बोल सकते हैं कि यह term बार बार repeat करेगा, अर्थात x1 into y1 का square minus 1, बराबर इसको लिख सकते हैं, x2 into y2 का square minus 1, लिख सकते हैं, अब यह पहला condition हो गया, यह दूसरा condition हो गया, अब value उठ के रख लिजिए, पहला condition में x का value क्या दिया है, मेरे भाई, 24 तो यहां रख दीजिए, 24, दूसरे condition में y का value क्या है, 10 तो 10 का square minus 1, यहां x2 का value हमें ग्यात करना है, यह हमें find out करना है, लेकिन y2 का value रखा है, 5 तो 5 का square minus 1, अब इसे हम calculate कर लेंगे, तो मेरा आ गया, 24 गुन 100 में से एक गया, बोल यह क्या हो गया, 99, equal to x2 into 24, यह 24 से 24 clear हो गया, तो x2 का value कितना आ गया, 99, इसका मतलब कि इस condition में, जब y का value 5 होगा, तो उस situation में यह जो x का value है, x क्या होगा, 99 होगा, और यह इसका सही कुटर है, clear है सभी को, जल्दी से बताएं सभी को clear है न, तो चलिए, अब आगी बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमारा अगला question क्या है, question number 4, देखते हैं कि हमारा चौथा प्रस्न क्या कह रहा है, चार number प्रस्न को देखा जाए, चार number प्रस्न कह रहा है, कि x square minus y square equal to 80, दिया है x square minus y square equal to 80, और उसकी बाद एक value दिया है, कि x minus y equal to 8, तो आप से पूछ रहा, x और y का आउसत क्या होगा, तो x और y का आउसत क्या होगा भाई, तो x plus y बढ़ता 2, यहीं हमें find out करना है, कि x और y का आउसत क्या होगा, तो चलिए इसे sum करते हैं, देखिए आप लोग एक formula जानते होंगे, क्या जानते होंगे भाई, क x square बढ़ाबर होता, a plus b, और into a minus b, यह सभी को पता होगा, जहां तक हमें उमीद है, क्योंकि यह basic सा चीज है, अब इस चीज को थोड़ा सा देखिए, क्या दे रखा है, तो इसने दे रखा x square minus y square बढ़ाबर से, इसे भी तोड़ देंगे हम, तो इसे लिख सकते x plus y, और इ इसका value क्या हो जाएगा, तो इसका value दे दे रहा है, अब देखिए, यहां से आप उठा लेजिए, x minus y का value कितना है, तो 8 है, तो x minus y का value 8 है, तो x plus y का value क्या होगा, तो 80 बढ़ता में 8 अर्थात कितना होगा, 10 लेकिन हमें ग्याद क्या करना है तो हमें तो ग्याद करना X और Y का आउसत न अर्थात हमें X पलस Y बाई 2 ग्याद करना है तो X पलस Y बाई 2 जब करेंगे तो ये 10 बटा 2 हो जाएगा और आपका उत्तर क्या होगा 5 अर्थात आपका option number 4 सही उत्तर है अब हम इसी question को serve करते हैं दुसरे method से अर्थात method 2 अपलाई करते हैं देखिए method 2 में हम लोग क्या करेंगे value putting method लगाएंगे ऐसा value लेंगे ताकि ये दोनो equation को satisfy कर जाए उसे balance कर दे तो ध्यान दे अगर हम X का value 9 लेते हैं तो 9 का square क्या हो जाएगा 81 और Y का value हम 1 लेते हैं तो 1 का square क्या हो जाएगा तो 9, 81 और 1 का square 1 तो 81 में से 1 गया 80 देखिए balance किया कि नहीं किया तो कर गया अब X-Y को भी check कर लिजिए तो X-Y कर रहे है एकस का value 9 और Y का value 1 बोलिए कितना हो गया 8 और ये दे भी रखा है आपको 8 इसका मतलब balance कर रहा है तो डाइरेक्ट का हम एकस का value 9 और Y का value 1 हमें निकालना क्या था तो 9 पलस 1 बाई 2 अर्थ 13 बाई 2 यह क्या होगा 5 लेकिन ध्यान देंगे इस तरह से जब आप question को solve करेंगे तो इसमें बहुत अच्छा आपका practice होना चाहिए आप जितना बेटर प्रैक्टिक्स करेंगे उतना बेटर आप question को बनाएंगे ऐसे ही आप value नहीं कर दीजिएगा आपको बहुत practice करना होगा मेहनत करना होगा तो उसके बाद आप रखेंगे लेकिन इक्जाम होल में यदि कभी भी भैलू पूट करने में समय लगे तो आप वहां value पूट ना करें जल्दी से निकलिए और जेंडर से question को solve कर दीजिए नहीं तो पता चला कि value पूट करने में यह आपको 5 मिनट का समय लग गया तो उस situation में एक बार में अगर mind strike कर गया कि हाँ यह value होगा तो रख दीजिए और निकल जाए अगर नहीं रख पा रहे हैं तो फिर जेंडर से बना के निकल जाए एक्जाम होल में time बहुत मायने रखता है तो चलिए mathematical identities के maxima और minima topic से लिया गया है तो इसे बहुर करेंगे question क्या कर रहा है कि x square minus x plus 1 का minimum value क्या होगा निम्नतम मान क्या होगा या निम्नतम मान क्या होगा निम्नतम मान आपसे पूछा जा रहा है तो इसके लिए आपको एक concept जानना होगा quadratic equation का concept है उसे आपको mind में रखना होगा चाहे आप जैसे रखें ध्यान देंगे अगर आपका quadratic equation है a square plus bx plus c बराबर 0 तो वहाँ पर आपका maximum या minimum value maximum या minimum value दोनों के लिए एक ही formula apply होता है और वो formula क्या है भाई तो 4ac minus ba square बटा 4a 4ac minus ba square बटा 4a जहां a ये value है b ये वाला value है और c ये वाला value है अब आपके मन में एक confusion create हो रहा होगा क्या हो रहा हो भाई कि maximum के लिए भी यही हो जाएगा और minimum के लिए यही formula कैसे हो सकता है तो ध्यान देंगे ये depend करता है question पर अगर x square x square का coefficient ये a positive होगा तो आपसे minimum value पूछा जाएगा लेकिन x square का coefficient यदि आपका negative होगा तो उस समय आपसे maximum value पूछा जाएगा formula तो यही होगा लेकिन terms के वाल बदल जाएगे ये mind में रखिएगा जैसे देखिए x square का coefficient यहाँ plus 1 है तो आपसे minimum value पूछा गया है लेकिन अगर यही पर negative होता तो ये term बदल जाता और आपसे पूछा जाता maximum value तो ये बात आपको याद रखने होगी अब ध्यान देंगे इस equation में a के जगा पर क्या है वहिया तो ए के जगा पर आपका 1 है और b के जगा पर क्या है आपका तो b के जगा minus 1 है और c के जगा क्या है तो c के जगा 1 है अब रख दिजीए सीधा आपसे minimum value पूछ रहा है तो minimum value जो आपका होने माला है वह हो जाएगा 4ac तो ये का value 1 और c का value 1 माइनस बी स्क्वाइर तो माइनस वन का हुल स्क्वाइर बट्टा 4A तो 4 इन्टू 1 आप देख लिए यह 4 हो गया यह एक हो गया 4 में से गयती और बट्टा में 4 अर्था 3 बट्टा 4 इसका एकजक्ट उत्तर होगा देखते हैं हमारा अगला प्रस्न क्या है मेरा 6 नम्बर कोस्चन होगा और यह क्या कह रहा है देखिए प्रस्न में कह रहा है कि A greater than B AB से क्या है बढ़ा है उसके बात कह रहा है कि A plus B बराबर कैा है आपका 5 है और AB बराबर क्या है तो 6 है और आप से पूछा गया है कि e e square minus b e square इचकर तो what? clear है? अब आप पहले सोचें कि भाई मेरे पास क्या है क्या दिया हुआ है? पहले हम इसे general method से solve करेंगे, method first use करते हैं और फिर इसको sort करने का प्रयास करेंगे अच्छा देखिए अगर आप से e e square minus b square पूछा गया है, इसका clear मतलब यह है कि आपको e plus b और e minus b को गुना कर देना है अगर e plus b और e minus b के value को आप गुना कर देते हैं तो क्या निकल जाएगा भाई? तो e square minus b e square निकल जाएगा लेकिन दिया क्या है? तो आपको दिया है e plus b का value 5 और e minus b का value क्या है? गाइब है, पता नहीं है, तो चलिए इसे हम देखते हैं कैसे निकालेंगे तो आप एक formula जानते होंगे, क्या जानते होंगे भाई? तो e minus b का whole square equal to e plus b का whole square minus 4ab आपको पता होगा ये बात? नहीं पता होगा तो अभी जानगे हैं, अब value उठाके रख दिजिए, तो 5 का square minus 4 गुने 6 तो 25 में से 24 गया 1 हो गया, और यहां से यह जी value a minus b का लेंगे, तो वो कितना आजाएगा? 1 आजाएगा, क्या आजाएगा? 1 आजाएगा, अब देखिए आप plus minus 1 भी ले सकते हैं, लेकिन option में कोई negative option है नहीं, इसलिए minus लेना उचित यहां पर नहीं होगा, exam hall में आपके सा पांच गुने, एक आपका answer हो जाएगा 5, 5 इस प्रस्न का सही उत्तर होगा, आप चलिए, इसी question को हम लोग जल्दी से solve करते हैं, और method 2 apply करते हैं, method 2 में हम क्या करेंगी भाई मेरी, तो value put करेंगे, value put करेंगे कि कौन सही हो रहा है, दिहान दे, आपको दी रखा e plus b बराब 5, अगर हम इसका value लेते हैं 3, और इसका value लेते हैं 2, तो 3, 2 क्या हो जाएगा 5, काम कर रहा है यहाँ पर, आगे बढ़िए, अब है AB, तो AB का value क्या दे रखा है 6, तो इसका value है 3 और इसका value है 2, 3, 2 ने क्या हो गया 6, इसका मतलब कि A का value मेरा 3 होगा, और B का value मेरा 2 होगा, तो मेरे से पुछा गया कि a a square minus b a square is equal to 8 तो 3 का a square minus 2 का a square तो 9 minus 4 बो एंसर क्या होगा तो 5 होगा तो एक जाम होल में आप question को इस तरीके से solve करेंगे चलिए देखते हैं अगले परशन को हमारा 7 नमर question क्या कह रहा है ये देखा जाए तो 7 नमर question में दे दिया है कि e का value क्या है 23 और b का value क्या है तो minus 29 और आपसे पूछा जा रहा है कि 25 a square plus 40 a b plus 16 b square का value क्या होगा ये आपसे पूछा जा रहा है चलिए अब देखिए आपको पहले सूचना है question सल्व कैसे होगा कुछ बच्चे ये दिमाग लगा रहे हैं कि क्यों नहीं value रख दिया बाहर है 23 का value रख दो तो 23 का value तो रख दीजिएगा उसे square करने और बुना करने में पता चला 5 minute का समय गया आपको सेकिंडों में question सल्व करना है तो आप आले सूचिए थंडे दिमाग से कि यहाँ पर अगर 25 a square है तो कहीं न कहीं ये 5 a का square है अगर ये 16 b square है तो कहीं न कहीं ये 4 b का b square है तो ये 5 a का square हो गया ये 4 b का square हो गया तो दिमाग में इतना तो पता चल रहा होगे कहीं न कहीं a plus b का whole square तो नहीं है तो इस पर तोड़ करके देख लेते हैं set करके देख लेते हैं तो यहाँ करेंगे 5 a का whole square और यहाँ हम कर देते हैं 4 b का whole square तो मेरे को मिल गया a e square और plus b a square बीच में plus 2 a b तो 2 into 5 a into क्या होगा 4 b और यहां से calculate कर लेंगे तो क्या calculate करेंगे भाई तो यहां से आप लिख सकते हैं कि यह 5 a plus 4 b का whole square है 5 a plus 4 b का whole square है अब यहां value रख दीजिए आपका answer जल्दी से आ जाएगा तो चलिए a का value कितना है 23 तो 23 पांचे क्या होगा 115 हम यहां लिक देते हैं 5 into 23 115 minus देखी यह plus है और यह minus में तो गुना होगा तो भाई क्या होजागा minus होजागा 4 b तो 4 into 29 तो यह क्या होजागा 116 तो यहां आप देख ले यह 115 minus 116 का whole square हो गया तो minus 1 का a square हुआ answer क्या आएगा 1 तो 1 इस प्रसन का सही उत्तर होने वाला है clear है सभी को आप देख ले option number आपका पहला होगा first इसका answer होगा हमरा 8 number question क्या कह रहा है देखिए 8 number question भी इसी प्रकार का question है दिया हुआ है कि x minus y बराबर 2 है और x square plus y square बराबर 20 है और पूछा जा रहा है कि x plus y का whole square is equal to क्या होगा अब देखिए इस प्रसन को आपको solve करना है अब इस प्रसन को solve करना है तो सबसे पहले हम general method अपनाते है method first apply करते हैं उसके बाद फिर value पूट करके बनाएंगे तो पहले समझे इतना सा बात कि अगर हमें x plus y का whole square करना है तो इसका result आएगा x square plus y square plus 2xy मेरे पास तो यह value पता है x square plus y square पता है लेकिन क्या x y का value पता है तो नहीं पता है तो x y का value भाई निकालेंगे तो कहां से निकालेंगे तो यहां से निकालेंगे देखिए x minus y का whole square बराबर क्या होता है तो x square plus y square minus 2xy अब रख देजिए तो x-y का whole square क्या होगा तो 2 का square क्या होगा अच्छा और ये क्या दे रखा है आपको तो 20 और minus 2xy हो गया तो यहाँ जब यह इधर आएगा तो 2xy बराबर आपका सुल्ला हो जाएगा और xy का value आपका क्या हो जाएगा 8 हो जाएगा xy का value क्या हो जाएगा 8 हो जाएगा अब उठा कर यहाँ पर रख लीजिए तो यहाँ रखेंगे तो बोलिए इसका value क्या है भाई तो इसका value आपको दे रखा है 20 तो यह 20 रख दीजिए अब पलस 2 गुने 8 तो 8 दुनी 16 तो 16 और 20 इसका answer क्या होगा 36 इस प्रस्ण का सही उत् अब इसी question को हम value putting method से solve करते हैं अर्थाथ method number दुसरा लगाते हैं और देखते ही क्या हो रहा है चली अच्छा देखिए x square प्लस y square पर अब 20 ले रखा है तो अगर x का value हम 4 ले ले और y का value हम 2 ले ले तो 2 का square 4 और 4 का square 16 तो 16 चार क्या हो जाएगा 20 हो जाएगा काम कर रहा ह अगर x का value हम 4 लेते हैं और y का value 2 लेते हैं तो ये भी 2 हो रहा है ये भी काम कर रहा है इसका मतलब हम बोल सकते हैं कि x का value 4 होगा और y का value क्या होगा 2 होगा तो हमसे पूछा के गया तो हमसे पूछा गया कि x प्लस y का whole square क्या होगा तो 4 प्लस 2 बोलिए 6 का whole square कितना होगा 36 और ये इसका सही उत्तर होगा, तो आप इस प्रकार से भी प्रश्म को सल्व कर सकते हैं, चलिए आप देखते हैं 9 number question, बड़ा ही खुर्शूरत सा question है, थोड़ा दिमाग आपको लगाना पड़ेगा इस question को सल्व करने के लिए, आपको दे रखा है, x बराबर b पलस c माइनस 2a, y बराबर आपको दे रखा है, c पलस a माइनस 2b, और z बराबर आपको दे रखा है, a पलस b माइनस 2c, यह आपको दिया हुआ है, और आपसे पूँछा जा रहा है, कि x square plus y square minus z square plus 2xy is equal to क्या होगा अब देखिए इस प्रसुन को solve करना है अब थोड़ा साथ दिमाग लगाई आप यहाँ से तो कुछ नहीं यहाँ सिल कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर कुछ आपको दिख रहा होगा देखिए दिख रहा है क्या हमें तो दिख रहा है क्या दिख रहा है बाई तो यह चीज आपको है x square plus y square plus 2xy और यह आपका है minus z square तो अगर इसको एक साथ लिखना चाहें तो हम लिख सकते हैं कि x plus y का whole square minus z square और अगर इसे लिखे तो यह a square minus b square होगा तो एक बार आप लिख दे a plus b अठाथ x plus y plus z और एक बार लिख दे x plus y minus kya z अब आप एक बात बताईए अगर मुझे इसका या इसका value मिल जाए तो लगता है कि मंजिल मेरा पार हो जाएगा तो यहां से हम x plus y plus z का value निकाल लेते हैं तो आईए देखा जाए x plus y plus z का value क्या होगा अब गौर करेंगे देखिए यहां b और यहां b दो b मिलके positive हुआ और यहां दो b निगेटिव में तो कड जाएगा यहां सी यहां सी positive मिले के लिए negative में कड जाएगा a और a positive और यह negative में कड जाएगा जब का सब कड गया तो result क्या आगया 0 और आपको पता होगा कि 0 से किसी भी संख्या में गुना करेंगे, चाहे वो भैरियेबल हो, चाहे वो constant हो, result क्या आपका आएगा 0, तो इस प्रसंद का उत्तर आपका होगा 0, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगले प्रसंद, अगला question क्या कह रहा है, यह दिख plus 1 by a square plus 1 by b square बराबर क्या दे रखा है, 4, और आपसे पूछा जा रहा है कि बोलिए a square plus b square का value क्या होगा, चलिए, अब देखिए इस question को solve करना है, तो ऐसे आप क्या करेंगे इसमें, आप सेम जाती वाले को एक साथ ले लिजी, तो सेम जाती वाले कौन-कौन है, तो a square plus 1 by a square इन्हीं एक साथ कर ले, और b square plus 1 by b square वाले को एक साथ कर ले, तो यह आपका आगया 4, अब हम क्या करते हैं, कि इसको ले लेते हैं, तो a square plus 1 by a square, देखिए उधर 4 है, हमने 2 को इधर बुला दिया, यह 2 मेरा इधर आ गया, फिर प्लस, यह b square plus 1 by b square, और इसमें जो 2 और बच गया 0, लेकिन देखिए यहां एक अच्छा सा काम हो गया, क्या हो गया भाई, यह क्या चीज है आपका, तो यह आपका है, a minus 1 by a का whole square, करके देख ले, a का square, plus 1 by a का square, minus 2 a b, तो minus 2 a b, जब करेंगे, तो 2 a b, a से a कट जाएगा, तो क्या बच जाएगा, आपका minus 2 बच जाए अब आप साइद एक concept जानते हूँ, वो concept क्या है भाई, कि यदि x square और plus y square का value 0 आता है, तो clear meaning होता है, कि यहां x भी 0 है, और y भी क्या है, 0 है, क्योंकि अगर यह 0 नहीं होगा, तो उस situation में value positive आएगा, कभी भी 0 नहीं आएगा, इसका मतलब यहां से आप direct लिख सकते हैं, कि a minus 1 by a equal to 0, तो आप यह बोल सकते हैं कि a square बराबर 1, यह बोल सकते हैं कि a square बराबर 1, यह बोल सकते हैं कि a बराबर plus minus, same उसी प्रकार से आप b के साथ भी करेंगे, तो b का value भी आपका आजाएगा, plus minus 1, और मेरे को निकालना क्या था, तो a square plus b square, तो plus minus 1 का whole square, और plus minus b का, sorry, plus minus 1 का whole square, और b का भी value plus minus 1 ही है, तो इसका भी square करेंगे, तो 1 plus 1 आपका answer जुआएगा, वो क्या आएगा, तो यह रहा long process, चलिए अब इसको sort करके हम बनाते हैं, इसे अब हम सल्व करते हैं, method 2 से, अर्थात value putting method से, हम बार बार बता रहे हैं कि value putting method practice का चीज है, जितना बेहतरी धंग से आप practice करेंगे, उतना इस पर approach आपका अच्छा होगा, अगर मुझे 4 लाना है, तो मैं सबका value 1 ले लो, तो कोई दिकत है क्या, यह 1 का square, यह 1 का square, यह 1 by 1 का square, और यह 1 by 1 का square, तो result 1 plus 1 plus 1 plus 1 equal to 4, equal to क्या आगे आपका 4, तो E का value 1 और B का भी value 1, तो यह हो जाएगा, 1 का square plus 1 का square, 1, 1, 2, और 2 इस प्रसन का सही उत्तर होगा, क्लिए रहे सभी को, तो चलिए मिलेंगे आगे दूसरे वीडियो में,